नमस्कार प्यारे बच्चों, राम राम, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ कि आप अच्छे और स्वस्थ होंगे। प्यारे बच्चों, आज के सेशन में अपन बात करेंगे रोजगार समाचार के बारे में। अगस्त माह के 3rd week के अंदर जो रोज़गार भर्तियां निकली हुई है उनके ऊपर अपन चर्चा करने वाले हैं। हमारी टीम साप्ताहिक रोज़गार की जानकारी आपके साथ शेयर करती रहती है। उसी क्रम में अपन देखेंगे कि 3rd week के अंदर कौन-कौन से विभाग के अंदर कितनी वैकेंसीज निकली हुई है, क्या उनकी लास्ट डेट है आवेदन करने की, शैक्षणिक योग्यता क्या रखी गई है, आयु सीमा क्या रखी गई है, ये जो प्रमुख जानकारी है वो मैं आपके साथ यहाँ पर शेयर करने वाला हूँ। देखिएगा, डिपार्टमेंट की अपन बात करें तो डिपार्टमेंट का नाम है नॉर्थन कोलफील्ड लिमिटेड, यानी कि शॉर्ट में इसको एनसीएल के नाम से जाना जाता है। पोस्ट है इसके अंदर प्यारे बच्चों surface miner operator, grader operator, shovel operator और इसके अंदर कुल पद हैं 338। आवेदन करने की अंतिम तिथि की बात करें तो यहाँ पर देखिएगा 31 अगस्त से आवेदन करने की अंतिम तिथि है वो बताई गई है। आगे देखिएगा, आप अगर इसके लिए आवेदन करते हो तो आपके पास शैक्षणिक योग्यता क्या होनी चाहिए वो देखिएगा। हाई स्कूल या उसके लेवल का आपके पास प्रमाण पत्र होना चाहिए, या board of secondary and valid HMV transport licence आपके पास होना चाहिए, यानी कि हैवी लाइसेंस आपके पास होना चाहिए। इसके अलावा हाई स्कूल अगर आपने पास कर रखी है तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हो। एज लिमिट की बात करें तो एज लिमिट है इसके अंदर 18 से 30 साल। कितने है? 18 से 30 साल है। आवेदन अगर आप करोगे तो आपको कितना शुल्क इसमें देना होगा वो देखिएगा। जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं उनको ग्यारह सौ अस्सी रुपये आवेदन शुल्क के रूप में देना होगा। इसके अलावा एससी, एसटी, पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं उनके लिए आवेदन शुल्क निःशुल्क रखा गया है, उनको किसी प्रकार का कोई शुल्क नहीं देना होगा। आगे अपन देखते हैं कि आप अगर आवेदन करने की सोच रहे हो तो ये लिंक यहाँ पर दिया हुआ है, यहाँ से आप अपनी आवेदन प्रक्रिया है कंप्लीट कर सकते हो प्यारे बच्चों। आगे देखिएगा, डिपार्टमेंट का नाम है महाराष्ट्र इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन, यानी कि एमआईडीसी। पोस्ट है इसके अंदर प्यारे बच्चों executive engineer civil, deputy engineer electrical, mechanical, इसके अलावा असिस्टेंट डिजाइनर, ये इस प्रकार की पोस्ट है इसके अंदर। और कुल पदों की बात करें तो 802, कितने हैं? 802 पद हैं प्यारे बच्चों। और लास्ट डेट देखिएगा 25 सितंबर 2023, कितनी है? 25 सितंबर 2023 क्या है? अंतिम तिथि है।
आगे आप देख सकते हो एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन में यहाँ पर बताया गया है degree graduation in electrical, mechanical और सिविल इंजीनियरिंग में आपके पास इंजीनियरिंग की डिग्री है तो आप इसके लिए क्या कर सकते हो, आवेदन कर सकते हो। और पोस्ट वाइज किसी में डिप्लोमा मांगा है, किसी में डिग्री मांगी है तो वो आप चेक कर सकते हो। आयु सीमा की अपन बात करें तो आयु सीमा देखिएगा 18 से 38 साल इसके अंदर निर्धारित की गई है। अब बात कर लेते हैं आवेदन शुल्क की। जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी वालों को एक हज़ार रुपये आवेदन शुल्क के रूप में देना होगा। इसके अलावा एससी, एसटी कैटेगरी जो कैंडिडेट हैं उनको नौ सौ रुपये देना होगा और पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं उनके लिए आवेदन शुल्क निःशुल्क रखा गया है, उनको किसी प्रकार का कोई शुल्क नहीं देना होगा। आवेदन अगर आप करने की सोच रहे हो तो ये लिंक दिया हुआ है, यहाँ से आप अपनी आवेदन प्रक्रिया कंप्लीट कर सकते हो। आगे देखिएगा, नेक्स्ट है डिपार्टमेंट का नाम है प्यारे बच्चों बीएमसी, यानी कि बृहन मुंबई म्युनिसिपल कॉरपोरेशन बीएमसी के अंदर जूनियर स्टेनोग्राफर के 226 पदों के लिए विज्ञापन जारी हो चुका है। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 4 सितंबर। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो tenth pass plus Marathi and English typing आपको नॉलेज होना चाहिए। एज लिमिट है 18 से 38 साल इसके अंदर एज लिमिट निर्धारित की गई है। आगे देखिएगा एप्लीकेशन फ़ी की अपन बात करें तो जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं उनको एक हज़ार रुपये आवेदन शुल्क के रूप में देना होगा। इसके अलावा एससी, एसटी, पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं उनको आवेदन शुल्क के रूप में नौ सौ रुपये देना होगा। कितना? नौ सौ रुपये उनके लिए निर्धारित किया गया है। ये देखिएगा आवेदन करने का लिंक यहाँ पर दिया हुआ है, यहाँ से आप अपनी आवेदन प्रक्रिया है कंप्लीट कर सकते हो प्यारे बच्चों। आगे अपन चर्चा करते हैं, देखिएगा डिपार्टमेंट का नाम है railway recruitment cell RRC northern railway है, उसके अंदर है विज्ञापन जारी हो चुका है। पोस्ट का नाम है सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट और एसोसिएट सॉरी, और कुल पद है इसके अंदर है 93। लास्ट डेट आवेदन करने की 28 अगस्त 2023। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में देखिएगा ग्रेजुएशन बताई गई है, रिलेवेंट डिसिप्लिन के अंदर आपके पास है, यानी कि संबंधित जो संकाय पूछा है उसके अंदर आपके पास स्नातक का प्रमाण पत्र है तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हो। एज लिमिट है 20 से 34 साल यहाँ पर बताई गई है। आगे देखिएगा प्यारे बच्चों, एप्लीकेशन फ़ी की बात करते हैं तो वो देखिएगा, जनरल, ओबीसी एंड ईडब्ल्यूएस कैटेगरी वालों को सौ रुपये देने हैं। उसके अलावा एससी, एसटी, पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के कैंडिडेट हैं, उनके लिए आवेदन शुल्क निःशुल्क रखा गया है, उनको किसी प्रकार का कोई शुल्क नहीं देना है। और ये यहाँ पर लिंक दिया हुआ है आवेदन करने का, यहाँ से आप अपनी आवेदन प्रक्रिया है वो कंप्लीट कर सकते हो। आगे देखिएगा प्यारे बच्चों, स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया यानी कि सेल राउरकेला के अंदर है, विज्ञापन जारी हो चुका है और पद का नाम देखिएगा, medical attendant trainee, medical lab technician trainee, radiographer trainee. इसके कुल पदों की अपन बात करें तो 202 पद हैं। कितने हैं प्यारे बच्चों? 202 पद हैं। और आवेदन करने की जो अंतिम तिथि है वो है आपकी 30 August 2023। कितनी है? 30 August 2023 है। आगे देखिएगा, एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करते हैं तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन में है GNM, MBA, BBA, PG diploma या डिग्री पोस्ट वाइज अगर आपके पास है तो आप आवेदन कर सकते हो। एज लिमिट देखिएगा, एज लिमिट है 18 से 35 साल। कितनी है? 18 से 35 साल एज इसके अंदर निर्धारित की गई है। आवेदन करने का लिंक ये दिया हुआ है, यहाँ से आप अपने आवेदन प्रक्रिया है वो कंप्लीट कर सकते हो। आगे देखिएगा, गुजरात पब्लिक सर्विस कमीशन यानी कि जीपीएससी के अंदर विज्ञापन जारी हो चुका है। पद का नाम है additional assistant engineer, deputy executive engineer, deputy director. ये तीन प्रकार के पद हैं इसके अंदर। और कुल जो वैकेंसीज है वो देखिएगा तीन सौ अट्ठासी हैं। आवेदन करने की जो अंतिम तिथि है वो है आपकी 8 सितंबर 2023। कितने हैं प्यारे बच्चों? 8 सितंबर 2023 है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो डिग्री डिप्लोमा वाले इसके लिए आवेदन कर सकते हैं और ये यहाँ पर लिंक दिया हुआ है, इस लिंक से आप अपने आवेदन प्रक्रिया वो कंप्लीट कर सकते हो। आगे देखिएगा, नेक्स्ट है राजकोट म्युनिसिपल कॉरपोरेशन आरएमसी के अंदर प्यारे बच्चों जो पद है वो देखिएगा, medical officer, staff nurse, lab technician. कुल पद कितने हैं? 133। लास्ट डेट है 29 August 2023। एजुकेशन क्वालिफिकेशन देखिएगा, ट्वेल्थ पास, जीएनएम, बीएससी और एमबीबीएस वाले इसके लिए क्या कर सकते हैं, आवेदन कर सकते हैं। एज लिमिट है 21 से 35 साल। कितनी है? 21 से 35 साल एज लिमिट है इसके अंदर। और यहाँ पर देखिएगा ये है ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है, यहाँ से आप अपनी आवेदन प्रक्रिया है वो कंप्लीट कर सकते हो।
नेक्स्ट है प्यारे बच्चों D S S B, full form है Delhi subordinate services selection board है। इसके अंदर जो पद है वो देखिएगा, PGT, TGT, music teacher, lab assistant और लेबोरेटरी असिस्टेंट। कुल पद हैं अठारह सौ इकतालीस। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 15 सितंबर 2023। कब तक आप आवेदन कर सकते हो? 15 सितंबर 2023 तक आप इसके लिए आवेदन कर सकते हो। आगे देखिएगा कौन कर सकता है, ट्वेल्थ पास, उसके अलावा ट्वेल्थ पास के बाद में देखिएगा पीजी डिग्री आपके पास है या डिप्लोमा, यानी कि पोस्ट वाइज है, ये अलग अलग पोस्ट हैं, उनके अकॉर्डिंग यहाँ पर क्वालिफिकेशन दी है। किसी में बारहवीं पास है, किसी में पीजी डिप्लोमा है, किसी में ग्रेजुएट भी है, किसी में डिप्लोमा भी है, तो वो आप देख चेक कर लीजिएगा डिटेल में। एज लिमिट की बात करें तो 18 से 32 साल इसके अंदर निर्धारित की गई है। और आप अगर आवेदन करोगे तो आवेदन करोगे तो आपको आवेदन शुल्क के रूप में कितना पेमेंट देना होगा वो देखिएगा। जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं उनको सौ रुपये देने हैं। इसके अलावा एससी, एसटी और पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के जो कैंडिडेट आते हैं उनके लिए आवेदन शुल्क निःशुल्क रखा गया है, उनको किसी प्रकार का कोई आवेदन शुल्क नहीं देना है प्यारे बच्चों। यहाँ पर देखिएगा ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है डीएसएसबी का, तो यहाँ से आप अपनी आवेदन प्रक्रिया है वो कंप्लीट कर सकते हो। आगे देखिएगा Odisha hydro power corporation limited OPHCL है, उसके अंदर है और पोस्ट है वो देखिएगा डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनी, इसके अलावा मैनेजमेंट ट्रेनी, कुल पद है एक सौ सतहत्तर। लास्ट डेट है 14 सितंबर 2023। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें दसवीं बारहवीं पास, इसके अलावा आईटीआई डिप्लोमा अगर आपके पास है तो आप आवेदन कर सकते हो। एज लिमिट देखिएगा 18 से 38 साल, कितनी है? 18 से 38 साल एज लिमिट इसके अंदर निर्धारित की गई है। ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है, यहाँ से आप अपनी आवेदन प्रक्रिया है वो कंप्लीट कर सकते हो प्यारे बच्चों। आगे देखिएगा Hindustan aeronautics limited H A L, H A L के अंदर है, पद का नाम है ट्रेड अप्रेंटिस, कुल वैकेंसीज है एक हज़ार साठ। लास्ट डेट है इकतीस अगस्त दो हज़ार तेईस। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो आईटीआई वाले क्या कर सकते हैं, आवेदन कर सकते हैं जिन्होंने आईटीआई कर रखी है। ये ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है, यहाँ से आप अपनी आवेदन प्रक्रिया है वो कंप्लीट कर सकते हो। आगे देखिएगा प्यारे बच्चों, आगे नेक्स्ट है डिपार्टमेंट का नाम है Jharkhand rural health mission society J R H M S, ये इसका शॉर्ट नाम है।
और पद है इसके अंदर medical officer and management professional, कुल पद है इसके अंदर एक हज़ार बहत्तर। लास्ट डेट है पाँच सितंबर 2023। कौन आवेदन कर सकता है? बारहवीं पास प्लस पीजी, एमबीए और एमबीबीएस वाले आवेदन कर सकते हैं। एज लिमिट देखिएगा, मैक्सिमम एज इसके अंदर बताई गई है प्यारे बच्चों, मैक्सिमम एज बताई गई है कि 35 साल जिनकी एज नहीं हुई है, 35 साल तक के कैंडिडेट हैं वो इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। एप्लीकेशन फ़ी देखिएगा, जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं उनको पाँच सौ रुपये देने हैं। कितने देने हैं? पाँच सौ रुपये देने हैं। इसके अलावा एससी, एसटी और पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के कैंडिडेट हैं उनको दो सौ पचास रुपये आवेदन शुल्क के रूप में देना होगा प्यारे बच्चों। और ये ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है, यहाँ से आप अपने आवेदन प्रक्रिया है वो कंप्लीट कर सकते हो। आगे देखिएगा, नेक्स्ट है department of peace and non violence Rajasthan के अंदर है प्यारे बच्चों, और पद का नाम है महात्मा गांधी सेवा प्रेरक। कुल वैकेंसीज है, कुल पद है इसके अंदर पचास हजार। आवेदन करने की अंतिम तिथि है उनतीस August 2023। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो बारहवीं पास कैंडिडेट इसके लिए क्या कर सकते हैं, आवेदन कर सकते हैं प्यारे बच्चों। एज लिमिट देखिएगा, 21 से 50 साल इसके अंदर बताई गई है। कितनी बताई गई है? 21 से 50 साल बताई गई है। ये ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है, यहाँ से आप अपनी आवेदन प्रक्रिया है वो कंप्लीट कर सकते हो। आगे देखिएगा, नेक्स्ट है डिपार्टमेंट का नाम है Indian audit and accounts department है, उसके अंदर पद है देखिएगा एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट, कुल पद है सत्रह सौ तिहत्तर। लास्ट डेट है सत्रह सितंबर 2023। डिग्री डिप्लोमा वाले आवेदन कर सकते हैं और ये ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है, यहाँ से आप अपने आवेदन प्रक्रिया है वो कंप्लीट कर सकते हो। आगे देखिएगा प्यारे बच्चों, Hindustan petroleum corporation limited HPCL, क्या है? HPCL है। इसके अंदर पद देखिएगा, mechanical engineer, senior officer, law officer, welfare officer, कुल पद है इसके अंदर दो सौ छिहत्तर। लास्ट डेट है 18 सितंबर 2023। कितनी है? 18 सितंबर 2023 है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो डिग्री डिप्लोमा वाले इसके लिए क्या कर सकते हैं, आवेदन कर सकते हैं। मैक्सिमम एज है 25 साल। कितनी है? मैक्सिमम एज इसके अंदर है 25 साल निर्धारित की गई है।
आगे देखिएगा, एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं उनको ग्यारह सौ अस्सी रुपये देने हैं। इसके अलावा एससी, एसटी और पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के कैंडिडेट हैं उनके लिए आवेदन शुल्क है निःशुल्क रखा गया है, उनको किसी प्रकार का कोई शुल्क नहीं देना है। और आवेदन करने का लिंक ये दिया हुआ है, यहाँ से आप अपनी आवेदन प्रक्रिया है वो कंप्लीट कर सकते हो प्यारे बच्चों। आगे देखिएगा, नेक्स्ट है Mahatma Gandhi national rural rural employment guarantee Akola, Akola Maharashtra के अंदर है। यहाँ पर वैकेंसीज है रिसोर्स पर्सन, कितने पद हैं सौ, लास्ट डेट है इकतीस अगस्त 2023। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो आठवीं, दसवीं और बारहवीं पास कैंडिडेट क्या कर सकते हैं, आवेदन कर सकते हैं। एज लिमिट देखिएगा अट्ठारह से पचास साल है। ये ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है, यहाँ से आप अपनी आवेदन प्रक्रिया है वो कंप्लीट कर सकते हो। नेक्स्ट देखिएगा, इंडियन नेवी डिपार्टमेंट का नाम है इंडियन नेवी और इसके अंदर जो पोस्ट है वो है देखिएगा ट्रेड्समैन मेट और टोटल पद है तीन सौ बासठ। आवेदन करने की अंतिम तिथि 25 सितंबर 2023। कौन आवेदन कर सकता है? दसवीं पास। एज लिमिट है अठारह से 25 और आवेदन करने का लिंक ये दिया हुआ है, यहाँ से आप अपने आवेदन प्रक्रिया है वो कंप्लीट कर सकते हो प्यारे बच्चों। आगे देखिएगा, नेक्स्ट है national highways and infrastructure development corporation limited है। इसके अंदर जो पद है वो देखिएगा, deputy manager, deputy general manager, junior manager HR और इसके कुल पद है एक सौ सात। नोटिफिकेशन रिलीज हो गया था चौदह अगस्त 2023 को। लास्ट डेट की बात करें तो four weeks from the date of publication, यानी कि नोटिफिकेशन चौदह तारीख को जारी हुआ तो उसके चार सप्ताह के अंदर अंदर आपको क्या करना है, आवेदन करना है। आगे देखिएगा प्यारे बच्चों, कौन आवेदन कर सकता है, जिनके जिन्होंने डिप्लोमा या डिग्री कर रखी है वो इसके लिए क्या कर सकते हैं, आवेदन कर सकते हैं। एज है मैक्सिमम एज बताई गई है छप्पन साल। आवेदन करने की सोच रहे हो तो ये लिंक दिया हुआ है, यहाँ से आप अपनी आवेदन प्रक्रिया है वो कंप्लीट कर सकते हो प्यारे बच्चों। तो मेरे द्वारा दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी तो इसको शेयर करना मत भूलिएगा और आपके जो प्यारे साथी तैयारी कर रहे हैं उनके साथ भी शेयर कीजिएगा, जिससे उनको भी पता चल सके कि अगस्त माह के 3rd week के अंदर कौन-कौन से विभाग के अंदर वैकेंसीज निकली हुई है। हो सकता है उनके लायक भी कोई इस सेशन के अंदर वैकेंसीज हो जिसकी वो तैयारी कर रहे हैं या कई दिनों से इंतज़ार भी कर रहे हैं। प्यारे बच्चों, ये जानकारी थी कि रोज़गार से संबंधित अगर आप आवेदन कर दोगे फिर आपको तैयारी भी करनी है, तो तैयारी कर रहे हो तो हमारी टीम आपकी सुविधा के लिए बेहतरीन Handwritten Notes लेकर आई है। Handwritten Notes आपको घर बैठे उपलब्ध हो जाएंगे। हमारी वेबसाइट है W W dot Infusion Notes dot com, उसको आप विजिट कीजिएगा और वहाँ पर आपको आपका पसंदीदा कोर्स है वो मिल जाएगा। पहले आप सैम्पल नोट्स पढ़िएगा और उसके बाद में आपको ऑर्डर देना है। ऑर्डर देने के लिए वहाँ पर नंबर दी, दिए हुए हैं। इसके अलावा प्रोसेस भी बताई हुई है कि आप किस हिसाब से आप अपना ऑर्डर है वो दे सकते हो। ये तो रही नोट्स की बात। आगे अपन बात करेंगे कि प्यारे बच्चों, हर एग्जाम के अंदर करंट अफेयर की जानकारी ज़रूर पूछी जाती है, समसामयिकी से जुड़े हुए प्रश्न आते हैं। तो हमारी टीम निःशुल्क करंट अफेयर उपलब्ध करवाती है बच्चों को, तो उसके लिए आपको हमारा चैनल फॉलो करना होगा। Infusion Notes का इंस्टाग्राम और टेलीग्राम चैनल आप फॉलो कर लीजिएगा, वहाँ से आपको डेली करंट अफेयर की जानकारी है वो भी मिलती रहेगी प्यारे बच्चों। चलिए, और इसमें अगर आपको किसी प्रकार का कोई डाउट है तो आप बेझिझक कमेंट कीजिएगा, आपके कमेंट का रिप्लाई दिया जाएगा प्यारे बच्चों। चलिए मिलते हैं अपन नेक्स्ट सेशन में। धन्यवाद, राम राम।